कि मोदी आने वाले दिनों में प्रधानमंत्री के रूप में दिखाई देंगे?
देखिए, आपको राजेश जी इस वो दिन याद होगा जब लोगों ने, मैंने जब मोदी का नाम लिया था तो लोग हंसे थे, मगर वातावरण इस वक्त अगर देखा जाए तो Narendra Modi की वृश्चिक राशि और सिंह लगन है। और वृश्चिक राशि और सिंह लगन की जब हम बात करते हैं तो एक बात पक्की है कि आज के दिन 2010 से 25 आठ 2010 से जब हम Narendra Modi की कुंडली का अध्ययन करते हैं तो सूर्य की महादशा में Narendra Modi ने राष्ट्रीय पातली पर, राष्ट्रीय स्तर पर अपना कदम रखा और सफलता की तरफ बढ़ने लगे।
स्तर पर।
हजारों यशवंत सिन्हा हो, शत्रुघ्न सिन्हा हो, उन, उनके गुरु आडवाणी हो, बहुत लोगों के विरोध के बावजूद भी Narendra Modi सबको पछाड़ते हुए एक राजा की तरह, एक सूर्य की भांति चमकते हुए आगे आते हुए दिखाई दिए। और अब भी वातावरण बिल्कुल वैसा ही है, खाली अपनी सुरक्षा का ध्यान रखना है। ये बात तय है कि Narendra Modi अगले प्रधानमंत्री के रूप में उनकी कुंडली में, उनके ग्रह दशा चौथे संगठन में चंद प्रधानमंत्री के रूप में आते हुए दिखाई दे रहे हैं।
लेकिन पंडित जी, एक आखिरी सवाल मैं इस मामले में आपसे पूछूँगा और फिर अगले पड़ाव के ओर निकलूंगा। क्या 272 का जो मैजिक फिगर जिसे मोदी कहते हैं, मोदी के जो समर्थक वो कहते हैं, तो क्या ये 272 तक पहुंच पाएगी मोदी की गाड़ी?
देखिए,
मैं मोदी की गाड़ी इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि इन दिनों सिर्फ राजनीतिक मार्केटिंग जो है, राजनीतिक लॉबिंग जो है, वो सिर्फ मोदी के बारे में हो रहा है, जिसको लेकर विपक्ष के लोगों को भी बहुत बड़ी मात्रा में आपत्ति है।
हाँ,
फिर कांग्रेस हो, एनसीपी हो या समाजवादी पार्टी हो, हर कोई मोदी को आड़े हाथे लेने में, लेने में लगा हुआ है। ऐसे में मोदी की जो गाड़ी है 272 तक जाएगी।
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा। कल तो कुछ चैनलों के माध्यम से यहाँ तक बात आ गई कि ये हिटलर है, ये मुसोलिनी है, ये ईदी अमीन है। मतलब लोगों ने बहुत सी संज्ञाएं मोदी को दे दी, मगर कहते हैं ना कि जब सूर्य उगता है तो उसकी रोशनी सबको मिलती है, कोई काला है, कोई पीला है, कोई नीला है, कोई हरा है। मगर इस वक्त अगर Narendra Modi की बात करें तो 272 का आंकड़ा तो मुझे कुंडली के आधार पर, वातावरण के आधार पर, आज के औरा और मोदी की चाल के या जेस्चर reading की बात करें तो मोदी अपने संगठन के साथ में <clears throat> एनडीए जो टू बना है अभी, उसके हिसाब से Narendra Modi और भारतीय जनता पार्टी के जितने भी संगठन हैं, लाइक शिवसेना पकड़ लीजिए या पंजाब में अकाली दल पकड़ लीजिए, जितने भी संगठन Narendra Modi के साथ में जुड़े हुए हैं और इलेक्शन के बाद जुड़ेंगे, वो आराम से 280 का आंकड़ा पार कर जाएँगे। आपको जानकर हैरानगी होगी, कुछ लोगों को इस बात से खिन है कि जब मैं ये बोलता हूँ, मगर जब डेढ़ साल बोल रहा था तो कुछ चैनलों और अखबारों के माध्यम से बहुत मेरी निंदा भी हुई थी कि उनके पास तो डेढ़ अलायंस है। मगर मित्रों, जब कहते हैं कि ग्रह दशा अच्छी होती है तो रंक राजा बन जाता है, राजा रंक बन जाता है, वातावरण अपने आप आपके पक्ष में आ जाता है। इसलिए आज के दिन Narendra Modi और भारतीय जनता पार्टी की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो साफ-साफ नजर आता है कि वातावरण मोदीमय, जैसे आपने अभी बोला, मोदीमय हुआ हुआ है। और सरकार बीजेपी की नहीं बोल रहे हैं, लोग बोल रहे हैं इस अब की बार मोदी सरकार।
जी।
कहीं मोदी और उसके संगठन जो हैं 300 का आंकड़ा ना पार कर जाएं, ये भी सुन लीजिए, क्योंकि जब मायावती की भविष्यवाणी हमने की थी तो लोग हैरान थे कि 200 का कैसे पार करेगी मायावती, 232 का आंकड़ा पार गई, पार कर गई। क्योंकि जब ग्रह दशा आपके साथ में होती है तब आपको कोई नहीं रोक सकता।
जी।